मैदान में आते ही बुमरा ने दिखाया अपना विराट रूप पलक जपकते ही उड़ा दी जुस्मनों की गिल्लिया जस्परिद बुमरा की कप्तानी में इन दो खिलाडियों ने की बच्कानी हरकत फिर हुआ बड़ा चमतकार इंटरनेशनल मैच में इन दो खिलाडियों ने की बच्चो वाली हरकत कप्तान के साथ फैंस भी रह गये दंग बुम बुम बुमरा ने जबरजस्त वापसी की है आरलेंड के खिलाब मला हाइड में खेले गये पहले टी-20 मैच में टीम इंडिया के कप्तान और स्थीर स्टेज गेदबाज अस्पिरिद बुमरा ने पहले ही ओवर में गदर मचा दिया उन्होंने आरलेंड के ओपनर एंड्रू बालबरनी को ऐसी घातक इन स्विंगर पर बोल्ड मारा कि सब देखते ही रह गये ये नजारा दूसरी गेद पर देखने को मिला जोस से भरपूर बुमरा ने दाएं हाथ के बल्लेबाज बालबरनी को ओवर दविकेट गेंट फेकी जैसे ही इस बॉल ने टपक हाया ये घातक इन स्विंगर बनते ही तेजी से अंदर गुसाई और एक जटके में गिल्लिया बिखेर डाली बुलेट की रफतार से गिल्लिया उड़ता देख बल्लेबाज खुद भी दंग रह गया बालबरनी पहली बॉल पर चौका मारकर बहत खुश हो रहे थे संजू सेंसन ने उनका कैज पकड़ा आखिरकार टकर को डग पर पावलियन लोटना पड़ा बुमरा के साथ ही इस मैच के जरिये T20 डेब्यू करने वाले प्रसिच किस्टना ने भी सांदार बल्लेबाजी की उन्होंने पहले दो वर में 11 रन देकर दो विकट चटका लिए क्रिकेट के मैच में कई दिल्चत्फ नजारे सामने आते ही रहते हैं ऐसा ही नजारा भारत इंगलाइन के बीच मला हाइड में खेले गए पहले T20 मुकाबले में सामने आया यहाँ टीम इंडिया के दो ओपनर बल्लेबाजों की बीच ऐसा कन्फूजन हुआ कि दर्सकों की धड़कने बढ़ गई लेकिन सिरेसा चमतकार हुआ कि दोनों ही बल्लेबाज आउट होने से बच गए आपको बताते चलें कि यह नजारा दूसरे ओवर में देखने को मिला जोस लिटल ने सच्वी जैसवाल को तीसरी गेंड डाली तो उन्होंने इसे लेक साइड कर स्कॉयर के पीछ धकेलने के कोशिज की लेकिन बॉल बल्ला मिस करते हुए निकल गई इधर रुतराज गाइकवाड ने उन्हें रन का कॉल कर दिया गाइकवाड के इस बुलावे पर जैसवाल तेजी से भागे लेकिन ये क्या गाइकवाड खुद बीच रास्ते में ही रुख गए और बॉलर्स एंड की ओर वापस लौट गए जैसवाल तेजी से भाग रहे थे इसलिए वे भी बॉलर्स एंड पर पहुँच गए अब जैसवाल और गाइकवाड एक ही छोर पर खड़े हो गए ऐसे में आर्लेंड को रन आउट का मौका मिल गया हाला कि स्कॉयर पर लगे फिल्डर ने भी एक गलती कर दी उसने गेदबाज के छोर पर ही थ्रो मारा जिससे रुतराज गाइकवाड को दूसरी और जाने का मौका मिल गया अब बॉल को विगट कीपर की और फेका गया लेकिन गाइकवाड ने डाय लगा कर रन को पूरा कर लिया ऐसे में दोनों बलेबाज आउट होने से बच गए हालां कि गाइकवाड की इस हरकत पर लोग सोसल मीडिया पर उनकी काफी आलोचना कर रहे हैं आपको बता दें कि टीम इंडिया ने डबलिन में सुकरवार को खेले गए तीन मैचों की T20 सिरीज के पहले मैच में आयरलेंड को दो रनों से मात दे दी आयरलेंड ने इस मैच में टीम इंडिया को 140 रनों का लक्ष दिया था लेकिन भारती टीम ने लक्ष का पीछा करते हुए 6.5 ओवर में 2 विकेट खोकर 47 रन बनाये थे कि बारिश सुरू हो गई जिसके बाद डखवर्स लुईस नियम के तहट टीम इंडिया को दो रनों से जीत मिल गई